आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अपने फोन में जीमेल से किसी को फोटो सैंड कैसे करें या फिर जीमेल से किसी को फोटो कैसे भेजें तो इसके लिए आप अपने फोन में जीमेल आप उपन करिए अब जीमेल उपन करने के बाद ऐसा पेज आएगा उसके सामने आएगा ऊपर आएगा यह फ्रॉम तो यहां पर फ्रॉम में आपकी ऑटोमेटिकली जीमेल आइडी आ चुकी है जिस जीमेल आइडी से आप फोटो सैंड कर रहे हैं तो नीचे आएगा विए टू तो टू पर किलिक करिए और यहां पर जिसको आप सैंड कर रहे हैं उस के suggestion में ये Gmail account आ जाएगा तो आप इस पर click करिए और इससे select करिए तो यहाँ पर हमने अपने friend का Gmail account एंटर कर लिया है तो यहाँ पर हमने अपने friend का Gmail account एंटर कर लिया है उसके बाद आएगा नीचे ये subject अब आप अपने Gmail का subject लिख सकते हैं और उसके बाद नीचे compose email आएगा तो इसमें आप लिख सकते हैं अपना अगर आपको कोई mail टाइप करना है तो यहाँ पर लिख सकते हैं उसके बाद उपर right में corner में आएगा ये attachment का icon तो आप इस attachment के icon पे click करिए उसके बाद attach file आएगा इस पे click करिए attach file पे click करने के बाद अब यहाँ पर आप अपनी gallery में जा सकते हैं या फिर उपर ये जो images आएगा images पे click करिए अब आपके phone के सारी photos आ चुकी हैं तो जो photo आप send करेंगे यहाँ पर उस photo पे click करिए यहाँ फिर एक से जादा photo send करेंगे तो आप उस photo पे 2-3 second प्रेस करिए select करिए तो इस तरीके से photo select करने के बाद और photo आप select कर सकते हैं सेम इसी तरीके से तो photo आप select करने के बाद उपर यह जो आएगा select button इस पे आप click करिए अब आपकी photo attach हो चुकी है आपके Gmail में तो आप send करने के लिए उपर आएगा यह send का icon तो इस पे आप click करिए क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आएगा नीचे सैंड होने के बाद तो यहाँ पर फोटो सैंड हो गया है चेक करने के लिए उपर लेफ्ट में तीन लाइन पर क्लिक करिए नीचे सैंड आएगा तो इस पर क्लिक करिए अब यहाँ पर आपके send किये हुए Gmail आ चुके हैं तो जैसे कि हमने यह photo send किया है तो यह send हो गया है तो इस तरीके से Gmail से photo send करें विडियो पसंद आई तो इस विडियो को like जरूर करें